हाई अब्रीवन स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर और आज जैसे कि हम हर बार एक नया टॉपिक लेकर आते हैं आज हम फिर से एक नया टॉपिक लेकर आएं और इस टॉपिक में हम बात करने वाले हैं जो ब्लड शुगर होता है जो डाइबेटीज होती है उसमें कितने तरीके के टेस्ट करवाई जाती है कौन सा टेस्ट अच्छा रहेगा कौन सा बेस्ट रहेगा और जो की एकुरेट रीडिंग आपको ब्लड शुगर है या नहीं आपको लगता है कि आपको डाइबेटीज ह होई है लेकिन हो सकता है आपको गलत लग रहा हो तो बहुत सार इसके टेस्ट होते हैं हम एक ऐसा टेस्ट करवा लेते हैं जिससे की confusion created हो जाता है कि diabetes आपको है लेकिन ऐसा नहीं होता तो इसके लिए कौन सी इसके इंपॉर्डेन टेस्ट है वह आज की वीडियो में पताने वानूँ हूँ हूँ दोस्तों जैसे कि हम सब जानते हैं कि diabetes आज के टाइब में बहुत ही common बीमारी है आपको बहुत सारे ऐसे मरीज मिल जाएंगे जो जिलको Diabetes होती है तो diabetes का test rate most common हो जाता है कि diabetes आपको अगर है तो आपको konsodist कराना चाहिए जादातर आपने देखा हो गए जो diabetes के परीज है वो finger से परिक करवाते हैं और जो glucometer से test लगवा लेते हैं वो सही से rating नहीं देता और उसको ही वो अपना लेकर और डॉक्टर के पास जाते हैं और उसी के अपड़िंग को अपना treatment लेते हैं लेकिन यह गलत है वो जो आप glucometer से टेस्ट कराते हैं वो accurate reading नहीं लेता इसके लिए बहुत सारे और भी टेस्ट होते हैं जैसे कि आपने देखा होगा कि आप RBS डॉक्टर रिकमेंड करते हैं RBS RBS की full pump होती है random blood sugar तो random blood sugar जो है वो commonly test कराया जाता है और भी इसके टेस्ट है जैसे कि fasting हुआ पीपी हुआ और आपका RBS हुआ और HbA1c हुआ जीडी टेस्ट होता है तो यह कई सारे इसके टेस्ट हैं मैं आपको एक एक करके सबकी full pump बताती हूं जो fasting है उसका मतलब यह है कि जो morning बस morning जो sample लिया जाता है उसको मतलब बिना खाये हुए खाली पेट लिया जाता है और जो उसका खाने का जो gap होना चाहिए वो 8-10 hours होने चाहिए means आपको आपने नाइप में जो भाना खाया है उसका सुबह तक जो आप sample देने जा रहे है उसका gap जो है वो 8-10 गंटे का होना चाहिए दूसरे इसका पीपी होता है पीपी मतलब पोस्ट प्रेंट डियल ब्रेड सुगर लेबिल इसमें क्या होता है कि यह वाला जो test है वो आपको जब आपने फास्टी का sample दिया उसके just वाद आपको जो regular आप नाश्ता में लेते हैं वो आपको नाश्ता करना है और उसके बाद दो गंटे बाद आपको इसका sample हो जाके लैम में देना है उससे test लगाया जाएगा तो यह पीपी हुआ तीसरा इसका random blood sugar label होती है random blood sugar का मतलब है कि आपको दिन में कभी भी इसका sample ले लेना है और लैम में जाके देना है इनकी सबकी rating में आप आपको डिस्रिप्शन वोक्स में लिंक दे दूँगी वो वीडियो आप जाकर देख सकते हैं इनकी normal range क्या है और diabetes आप कप कह सकते हैं कितनी आपकी blood की label आ रही है उससे आप अपने आपको diabetic मानेंगे क्या आपको diabetes है तो यह सारी चेशा आपको confirm ज़रूर करनी है इन सारे test को अलग-अलग methods के दौरा अलग-अलग मशीनों से लगाया जाता है कभी किसी-किसी lamb में यह semi auto analyzer से लगाया जाते है किसी lamb में यह fully automated machine से लगाया जाते है यह कि आपको याद रहे कि आपको glucometer से finger से जो prick करके निकाला जाता है blood उस test को आपको नहीं लगाना है वो आपको accurate reading नहीं देता और आपको यह सारे test कराने है GTT test ऐसा होता है जो कि जिसमें आपको 75 gram sugar जो है 250 ml water में मिला के बिलाया जाता है उसके बाद sample लिया जाता है जब पहले इसमें क्या होता है कि इसका पूरा criteria है इसकी वीडियो में next लाने वाली हूँ जिसमें आपको GTT के बारे में full बताऊंगी लेकिन आभी मैं आपको इतना बताती हूँ कि GTT के बारे में क्या होता है कि GTT सबसे पहले पास्टिं का sample लिया जाता है उसके बाद इस दो गंटे बाद पेशेंट को बुलाया जाता है लेम में यह sample आप घर बा कलेक्ट नहीं कर सकते लेम में क्या होता है कि दो गंटे बाद आपको 75 ग्राम glucose 250 ml पानी में मिला के पलाया जाता है उसके जस्ट बाद आपको sample निकालना है उससे आपको reading लगानी है 3 मंत का एबरेज निकाला जाता है हमारे blood में glucose label का 3 मंत का एबरेज निकाला जाता है